हलो दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज मैं आपको सूट में जिप लगा के दिखाऊंगा कि सूट में आप जिप किस तरह से लगाएंगे और ये दोस्तो सूट हमारा बन चुका है यनि जो सूट अगर आपका रेडिमेट है उसमें भी जिप लगाना चाहते हैं या फिर आप गलती से सूट बना चुके हैं और उसमें जिप लगाना भूल गया है तो उसमें जिप आप किस तरह से लगाएंगे तो वो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कई बार होता है कि कस्टूमर भी पहले नहीं याद दिलाते कि उसमें सूट में जिप लगाना है या फिर नहीं लगाना हम Bengal अगाने का को आफा हैं किस तरह देना से तरह बने हुए इसे हमें इस वीडियो से कुर्ण आपको इस वीडिय tapa है यह दिखन duty लेना है और यह जीप आती है Cleveland की एक घूम में ब्लेन की एक इए्ड आति है नॉर्मल जिप तो भी आप दोनों जिप हम लगा सकते हैं बने हुए सुट मूं मतलब प्लेन जिप लगा सकते हैं गुम जिप लगा सकते हैं तो वह आपके उपर चौइस है कौन से जिप लगाना चाहाते यह देखे हमारा सूट बना हुआ है अब इसमें हमें जिप लगाना है तो हमें क्या करना है उसके लिए दोस्तों यह हमें धाई से तीन इंच चोड़ी पट्टी कटिन करना है जो कि हमने कटिन कर लिया है यह दोस्तों पौने तीन इंच पट्टी और लंबी दोस्तों हमें पट्टी को हम इस तरह से फोल्ड करें कि इसमें पहले में सिलाई लगानी है तो इसमें हम सिलाई लगा लेते हैं पहले एक तरफ ही हमने देखिए इस तरह से फोल्ड कर लिया है अब इसी तरह से हमें दूसरी तरफ फोल्ड करना है यह देखिए इस तरह से यह हमने इस तरह से फोल्ड कर लिया है अब इसके बाद में यह दोस्तों हमें क्या करना है इस पट्टी के 20 सेंटर पर हमें एक पहले निशान लगा लेना है यह हमारी पट्टी जो तयार हुए तो डेड़ इंच से फालतु है तो इसका जो 20 सेंटर होगा तो यह देखिए हमें इस तरह से इंची टेप को फोल्ड कर लेना है और इसके बराबर से इस तरह से 20 सेंटर निकाल के और यह हमें इस तरह से 20 सेंटर पर एक निशान लगा लेना है पूरे में तो यह हम फटा-फट निशान पहले कंप रॉ catch हमें जिप लगानी है तो बैग साइड में लगानी है है तो इस तरह से हमें पहले जो बैग completely है तो वह हम हमें है कन फ़र्म कर ना है और इसका दोसे बी चयले सब्सेयर बनाना है तो इस से बालए हम किस तरह इसमें लगाना है अगर by chance हम प्रेसे में कर चुके हैं या फिर रेडिमेट सूट है या फिर बनने के बाद में सूट आया है तो कई बार होता है, यहांपे हमारी जो निशान होता है, भी सेंटर का, तो वो नहीं होता, तो हमें इंची टेप से इस तरह से, इसका देखिए यह यह चेस्ट को इस तरह से नापना है, यह यहां से हम इस तरह से नाप लेंगे और उसके बाद में जो यह हमारा 20 सेंटर आएगा, यानि इंची टेप को हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है, तो यह देखिए जो 20 सेंटर है तो यह हमारा इस तरह से बन चुका है, यह इस तरह स अब यह 20 सेंटर में इस तरह से निशान लगा देना है कमर पर भी हमें इसी तरह से 20 सेंटर नापना है कि इंची टेप को हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे तो यह हमारा बीच सेंटर आराम से निकलाएगा अब इंची टेप की मदद से या फिर स्केल की मदद से इस तरह से दोस्तों हमें 20 सेंटर पर निशान लगा लेना है अब आपको जिप कितना नीचे तक लगाना है वो आप देख लें यह देखे हमारा 20 सेंटर है तो यह इस तरह से आएगा यह जो निशानत हमारा आउट है तो इसे हमें इस तरह से कट लगा देना है तो जिप आप अपने हिसाब से नाप के लगा सकते हैं यह देखे यहां से हम कंदी से भी नाप सकते ही से उसको एक कंदी से हमें नापना होता है यहां पर हमें लगा लेना है इस तरह से अब दोस्त तरह नीचे वाला पल्ला ना कटिन होने पाए और 20 सेंटर से यह देखिए इस तरह से हमें कटिन करना है तो इस तरह से कटिन करने के बाद में अगे जो हमारा सीधा वाला साइड है तो इसमें हमें क्या करना है जो पट्टी हमने फोल्ड किया है यह देखिए इस तरह से तो नीचे की तरफ कम से कम हम दो इंच पट्टी को इस तरह से छोड़ देंगे यह दो इंच उपर हमें इस तरह से यह निशान लगा लेना है अब यह जो हमने कट किया है तो इस निशान के बरावर से इ नाप लेना है यह देखिए जहां तक आएगा तो इस तरह से हमें रखने के बाद में हमें इसमें थोड़ा सा दबाव देते हुए सिलाई लगाना है ज्यादा इसमें दबाव नहीं देंगे नहीं फिर आपका सूट भी लूज टाइट ज्यादा करना पड़ सकता है तो इसमे यह को हमें लगा देना है नीचे तक कि अ कि अ कि अ कि यह देखिए दूसरी साइड भी हमें उतने माजन लेना है अभी सिलाई को इस तरह सुतारने के बाद में यह देखिए हमें आधा इंच यह एक्ष्टा कपड़ा रखना है और इसके बाद में दोस्तो यह जो पट्टी है तो पट्टी के हमें 20 सेंटर से कटिन करना है यानि दोनों तरफ हमें मार्जन बराबर छोड़ना है यह देख आराम से कटिन कर लें अगर आपको वीडियो हमारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दिया करें इससे कि हमारी नोटिफिकेशन जब भी हम वीडियो डालेंगे चैनल को अगर हमारे सस्क्राइब कर लेते हैं और वीडियो को लाइक कर देते हैं तो दोस्तों काने के बाद में यह पट्टी को हमने क्या करना है इस तरह से रखेंगे नाखून से इस तरह से फिनिस कर लेना है यह देखिए इस तरह से हमने कर लिया है अब दोस्तों हमें क्या करना है ये पट्टी को इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद में जिप को हमें लेना है इस तरह से ये जो हमारा कुंडा है ये देखे लॉक उपर की तरफ हमने रख लिया है और ये जो सूट में हमने पट्टी को टैस्ट किया है ते दोस्तों अंदर की साइट हमें इस तरह से फोल्ड करना है और यह जिप को हमें बिल्कुल इसके बराबर से इस तरह से रख लेना है और आप यह जो एक्ष्टा जिप है यह देखिए आधा इंस हमें इसमें भी एक्ष्टा रख लेंगे और दोस्तों क्या करना है यह जिप ज इसके यहां से बराबर रखना आगे पीछे ना होने पए और इस तरह से हमें क्या करना है इसमें शिलाई लगा देना है यहां पर सिलाई हमें पहले इस तरह से लोक करना यानि पक्की कर देना है अब दोस्तों इसे हम इस तरह से बराबर फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद में यह देखिए हमें इस तरह से इसमें सिलाई लगा देना है और यह सिलाई दोस्तों हमें एक पैर हट के लगाएंगे अब दोस्तों यह देखिए हमने इस तरह से सिलाई यहां तक कम्पलीट करना है अब यह देखिए लॉक को हमें इस तरह से ऊपर की तरफ खींच करना है कि यह देखिए हमने बंद कर दिया से और दोस्तों यह देखिए हमें शूट को इस तरफ से यहां से बराबर मिलाजा के रखना है है कि और इस्की पठ टी है मैं थोड़ा सा हलका सा खींच लेंगे ताकि यह क्या है इसमें जो यहां पर सिल्वर्ट पड़ जाती है तो यह बिल्कुल फिनीसिंग से बैठ जाएगा और इसके बाद में यह सिलाई गौमे पूरा नीचे तक कम्प्लीट करना है यह देखे जहां तक हमने कट खोला हुआ है कट तक हमें इस तरह से सिलाई लगाना है और इस तरह से घुमा के और दोस्तों इनको दोनों को हमें इस तरह से बराबर मिला के और यहां पर हमें यह देखिए इस तरह से एक बार लॉक कर देना है सिलाई से बराबर मिला के रखना थाकि आगे पीछे ना होने पाए और मिलाने के बाद में जैसे अमने इधर एक पएर हटके शिलाई लगा देना है तो यह हम इसी तरह से यह देखिए बराबर करते जाएंगे और इसमें शिलाई है लगाते जाएंगे यह देखे हमने इस तरह से यहां तक बराबर कर दिया है और यह इस तरह से सिलाई लगा दिया है अब दोस्तों क्या करना है हमें चैन को खोल लेना है और यह देखे हमने इस तरह से लोग को पीछे की तरफ ले जाएंगे खोल के और यह जिप जो हमारी एक्ष्टा हो रही है तो यह हमें पट्टी के बराबर इस तरह से कटिन कर लेना है और दोस्तों पट्टी को हम इस तरह से मिला के रखेंगे और जिब को भी बराबर और इसे इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और यह देखिए इस तरह से फोल्ड हो चुकी है और अब इसमें हमें सिलाई बराबर जैसे हम पीछे से लगाते आ रहे हैं तो उसी तरह से हमें सिलाई लगा देना है और यहाँ पे देखिए इस तरह से हमें हैं इसे लॉग करören सिलाई से यह आपके पीछे घर करके सिलाई पक्कि कर दॉस्तों इस तरह से हमारी जीप लग चुकी है और यह बहुत ही फिनिसिंग से लगी हुई है यह एक बार हम आपको दिखाते हैं के यह देखिए विद दहागा पहले हमें इस देना है और इस तरह से लोग को बंद करना है तो दोस्तों इस तरह से हमने जऺ लगा दिया ये देखा हमारा जो यहां गले का साइड है तो यहां से भी बिल्कुल बराबर है और यहां पे वह हम हुक लगा देंगे ताकि यह जप हमारी है खुलेना नीचे की तरफ, तो यह देखिए, जो यहाँ पर जीफ हमारी थोड़ी सी एक्स्टा हो रही है नीचे की तरफ, तो इसे हम कम से कम आधा इंच, या फिर एक इंच तक एक्स्टा रखने के बाद में, इस तरह से कटिन कर देंगे, और यह जो हमारी पट्टी नीचे क की तरफ एक्स्टा है, तो इसे हमें इस तरह से फोल्ड करके, इसमें शिलाई लगा देना है, यह देखिए, इस तरह से हमने फोल्ड किया, और इस तरह से, यह देखिए, हम शिलाई इसमें लगा देंगे, ताकि यह जो चैन नीचे से खुल जाती है, तो उपर तक खुलती चली जाती है तो वह बिल्कुल भी नहीं चुलेगी और यह दोस्तों चैन कई बार चुबने लगती है वदन में बोडी में तो भी बिल्कुल नहीं चुबेगी यह देखिए कपड़ा एकदम इसे हमने लॉक कर दिया है तो इस तरह से जीप आप आसानी से लगा सकते हैं तो दोस्तों इस तरह से यह देखिए बहुत ही फिनीशिंग से हमारी जीप लगी हुई है दोनों तरफ से इसमें बीच में कोई गयप नहीं आता यह देखिए इस तरह से तो अगर आपको यह जीप लगाने के तरीका पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्र